हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे data types क्या होते हैं और हम डिफरेंट डिफरेंट तरह के data types भी देखेंगे जो कि हम लोग अपने अलग अलग टाइप के डेटा को स्टोर करने के लिए यूज़ करेंगे। चलो मैं आ जाता हूँ अपने स्क्रीन पर। यहाँ पर मैंने एक छोटा सा प्रोजेक्ट क्रिएट कर रखा है। यहाँ पर index.html और script.js है। तो script.js में कुछ है नहीं, अभी खाली एम्प्टी है। और index.html में मैंने इस script.js को कनेक्ट कर रखा है यहाँ पे। और यहाँ पर नीचे मैंने कुछ थोड़ा सा टेक्स्ट लिखा है, बेसिकली डेटा टाइप के बारे में एक्सप्लेन किया है और उसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स को एक्सप्लेन किया है, क्या अलग अलग तरह के डेटा टाइप क्या होते हैं। इसको लाइव सर्वर के साथ मैंने ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर देखोगे तो data types in JavaScript मैंने सबसे पहले लिखा है और फिर there are two types of data types in JavaScript. तो टाइप जानने से पहले हमें ये जानना होगा कि डेटा टाइप क्या होता है। तो जैसे हमारी जो वेबसाइट है उसमें अलग अलग तरह के डेटा को हम शो कर सकते हैं। जैसे कहीं हम लोग वर्ड शो करेंगे, कहीं हम लोग Number शो करेंगे, कहीं हम लोग और भी तरह का डेटा शो करना चाहते होंगे तो वो भी शो करते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पर जाऊँ गूगल पे ही, तो देखो जैसे यहाँ पर ये है इतना बड़ा, तो ये एक Number है, यहाँ पर ये पॉइंट में है, ये एक Number है। और ये देखो ये एक Number है और ये एक वर्ड है। तो इसको हम लोग अलग तरह से JavaScript के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं और ये वर्ड को अलग तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। उसको स्टोर करने की अलग अलग टेक्निक होती है। तो डेटा टाइप नाम ही बताता है कि अलग अलग तरह के इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए अलग अलग तरह के data types होते हैं। तो चलो हम लोग देखते हैं। तो बेसिकली JavaScript के अंदर दो तरह के डेटा टाइप होते हैं जो ब्रॉड कैटेगरी होती है, एक Primitive डेटा टाइप और दूसरा नॉन प्रिमिटिव। तो प्रिमिटिव का मतलब होता है बेसिक, जो बहुत ही छोटा, बहुत ही फंडामेंटल लेवल पे जो डेटा टाइप होता है। तो इस वीडियो में हम हम केवल Primitive डेटा टाइप ही सीखेंगे। नॉन प्रिमिटिव हम लोग आगे आने वाली वीडियोस में देखेंगे नॉन Primitive data types को। तो Primitive data types हम लोग पिछली वीडियो में देख चुके हैं और यूज भी कर चुके हैं। तो यहाँ पर अगर हम लोग कंसोल में आ जाएं, इस कंसोल में हमने देखा था, हमने कुछ नंबर्स टाइप किए थे, जैसे हमने टाइप किया था सेवन, और यहाँ पर हम लोग अगर एंटर दबाएंगे तो सेवन ही आएगा। अब यहाँ पर कुछ कैलकुलेट करने के लिए है नहीं, अगर सेवन प्लस थ्री कर देते हैं तो इसका रिजल्ट आएगा। तो अगर तुम्हें ये जानना है कि ये जो सेवन है इसका डेटा टाइप क्या है, तो इसके ऊपर मतलब ये टाइप करो, ये सेवन टाइप करो और इसके आगे लिख दो टाइप ऑफ। बस टाइप ऑफ लिख दोगे तो ये दिखा देगा Number. तो यहाँ पर देखो मैंने ये टाइप ऑफ दिया है Number. पहला है String, पहला Number ही कर देते हैं क्योंकि Number सबसे ज्यादा इजी और कॉमन होता है। तो इसको मैं ऊपर कर देता हूं Number को।
तो आ, सबसे पहले हमने देख लिया Number. तो किसी भी एलिमेंट किसी भी एलिमेंट बोल रहा हूँ, एचटीएमएल पढ़ाते पढ़ाते एलिमेंट एलिमेंट हो गया सब कुछ। तो किसी भी वैल्यू का तुम्हें डेटा टाइप अगर चेक करना है तो बस उसके आगे टाइप ऑफ लिख दो। टाइप ऑफ लिखोगे उसका जो टाइप है वो आ जाएगा। तो ये टाइप ऑफ जो सेवन है, सेवन वो Number है। अब अगर हम यहाँ पे कोई भी Number डालेंगे कितना भी बड़ा, तो उसका टाइप यही आएगा, Number ही आएगा। तो अगर हमारा Number जो पॉइंट वो है, अगर पॉइंट में है तो भी उसका टाइप ऑफ Number ही होगा, मतलब टाइप ऑफ जो एक डेसिमल Number है वो Number ही होगा। और तो मतलब JavaScript के अंदर नंबर्स को स्टोर करने के लिए एक ही डेटा टाइप होता है, वो होता है Number, बस, ठीक। तो जैसे अलग लैंग्वेजेस होती हैं प्रोग्रामिंग, उसमें जो पॉइंट वाले डेसिमल वाले Number होते हैं उसके लिए अलग डेटा टाइप होता है, उसके लिए दूसरा डेटा टाइप होता है। और जो हमारे सीधे इंटीजर्स होते हैं जो कि पॉइंट में नहीं होते हैं, उनको स्टोर करने के लिए अलग डेटा टाइप होता है। लेकिन JavaScript के अंदर हमारे पास केवल एक ही डेटा टाइप होता है Number को स्टोर करने के लिए। उसी के अंदर हम लोग positive number, negative number, decimal number, जो भी है सारे तरह के नंबर्स हम लोग उसके अंदर स्टोर करते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे निगेटिव Number एंटर करूं, इसको मैं नेगेटिव बना देता हूं, तो भी उसका डेटा टाइप कुछ भी चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पर समझ लो तुम एक कोई भी रियल Number या मतलब कोई भी Number रख सकते हो यहाँ पर। तो मतलब डेसिमल, नॉन डेसिमल, सब कुछ, हर एक तरह का Number इस Number वाले डेटा टाइप में आ जाएगा। और अगर हम लोग अब फिर ये String क्या होता है, आगे बढ़ते हैं, String देखते हैं। तो हमने पिछली वीडियो में लिखा था ऐसे कॉन्सोल डॉट लॉग हेलो। अगर हम यहाँ पर आए तो हम लोग अगर कॉन्सोल डॉट लॉग तो पूरा नहीं लिखेंगे, CLG केवल लिखेंगे तो आ जाएगा, क्योंकि हमने एक्सटेंशन इंस्टॉल किया था। और यहाँ पर अगर हेलो केवल लिख देते हैं तो ये हमारा यहाँ पे हेलो प्रिंट हो जाएगा। लेकिन अगर केवल यहाँ पर ऐसे हेलो लिखोगे तो और एंटर दबाओगे, ये देखो अपने आप कुछ दूसरा चीज लिख गया। केवल ऐसे हेलो लिख के एंटर दबाओगे तो ये एरर देगा। ये यहाँ पर बता रहा है कि हेलो इज नॉट डिफाइंड. तो अगर तुम्हें हेलो लिखना है तो ये नॉट डिफाइंड अभी क्यों बता रहा है और ये डिफाइन कैसे करेंगे, ये सब हम लोग आ, आगे आने वाली वीडियोस में देखेंगे। तो ये बेसिकली ये सब वेरिएबल्स का कॉन्सेप्ट होता है, वो सब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, कैसे हम लोग डिफाइन करते हैं, कैसे हम लोग उसको यूज करते हैं। अगर तुम्हें यहाँ पर हेलो प्रिंट करवाना है तो तुम्हें उसको डबल कोट्स में या सिंगल कोट्स में लिखना होगा। तो मैं यहाँ पे सिंगल कोट्स में लिख देता हूँ हेलो, और फिर अब एंटर अगर करेंगे तो ये एरर नहीं देगा। अगर सेम चीज यहाँ से भी अगर String हटा देंगे तो ये एरर देगा। देखना, ये देखो जैसे हमने अभी यहाँ बिना String के किया था तो ये जब हम लोग String नहीं लगाते हैं ना तो उसको दूसरी तरह से वो ट्रीट करता है, उसको एक वर्ड नहीं लेता, उसको कुछ दूसरा चीज समझने लगता है। तो जब हम लोग केवल सिंगल कोट लगा देते हैं इसके आगे पीछे तो ये इसको एज अ वर्ड समझता है और उसी वर्ड को हम लोग String बोलते हैं। और ये वर्ड केवल एक वर्ड नहीं हो सकता है, ये कितना भी बड़ा वर्ड हो सकता है, कुछ भी कुछ भी हो सकता है, बस उसको एक सिंगल कोट के अंदर होना चाहिए। देखो ये पूरा एक वर्ड आ गया है और वो एरर नहीं दे रहा है। और ये सिंगल कोट के अंदर ही नहीं, इसको हम लोग डबल कोट के अंदर भी लिख सकते हैं। देखो मैंने डबल कोट्स के अंदर लिख दिया तभी कोई चेंज नहीं है। तो दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हो तुम, और आ, मैं प्रेफर करता हूं सिंगल कोट्स ही, तो मैं सिंगल कोट ही रखता हूं। तो ये मेरा आ गया। अब ये फालतू में वर्ड हटा देता हूं, कितना भी लंबा इसके अंदर लिख सकते हो, पूरा पैराग्राफ, पूरा सेंटेंस, सब कुछ लिख सकते हो। उसको एक मतलब एक वर्ड की तरह ही ट्रीट करेगा। तो इसको वर्ड नहीं बोलते हैं, इसको बोलते हैं String. तो यहाँ पर अगर मैं फिर से अप एरो दबाता हूं तो जो मैंने पुराना कोड रन किया था वो आ जाएगा। और इसके आगे अगर हम टाइप, इसके आगे अगर हम टाइप करेंगे टाइप ऑफ, इसके आगे अगर हम लिखते हैं टाइप ऑफ तो ये बताता है String. तो यही है टाइप ऑफ String. मतलब ये जो हमारा ये हेलो है ना, हेलो ये जो वर्ड है ये String टाइप का है। अब इसके अंदर कितना भी लंबा वर्ड लिख दोगे ये आ, कोई भी चेंज नहीं आएगा, इसकी कोई लिमिट नहीं है। हालांकि अगर बहुत ही लंबा लिखना है तो इतना ज़्यादा लंबा लिखते नहीं है, लेकिन आ, लिख दोगे कोई दिक्कत नहीं होगी, कितना भी लंबा लिखो। इतना लंबा हम लोग लिखते नहीं है, क्या कर <laughs> कर रहा हूँ मैं, सीधा यहीं से एक मीनिंगफुल टेक्स्ट कॉपी कर लेता। तो यहाँ पर देखो इतना लंबा लिख दिया तभी इसका टाइप String है, तो कोई लिमिटेशन नहीं होती है, कितना भी लंबा लिख दो। ये पूरा सेंटेंस मैंने लिख दिया। अब यहाँ पर देखो दिक्कत आ गई यहाँ पर, क्योंकि ये सिंगल कोट था, देखो यहाँ पर ये सिंगल कोट था और यहाँ पर भी ये एक सिंगल कोट है, व्हील लर्न। तो इसको लग रहा है कि यहाँ से ये स्टार्ट हुई हमारी String और यहाँ पे एंड हो गई, फिर उसके बाद ये पता नहीं क्या है और फिर से ये पता नहीं क्यों कोट्स लगा रहे हैं। तो जब ऐसी कंडीशन आ जाती है तो हम लोग ये यूज कर सकते हैं डबल कोट्स, इस केस में हमें यूज करना चाहिए। तब ये डबल कोट्स से लेके डबल कोट्स तक उसको एक String समझेगा और इस वर्ड को जो भी हमारा ये है ये सीधा उसको इग्नोर कर देगा, मतलब उसको String की तरह नहीं ट्रीट करेगा, इसको String String लेगा। तो जब जब तुम्हें कहीं भी अपने String के अंदर सिंगल कोट यूज करना हो तो बाहर बाहर डबल कोट लगा दो, और अगर उस, उसके अंदर अगर डबल कोट यूज करना हो, जैसे मान लो मुझे यहाँ पे अगर डबल कोट यूज करना है तब बाहर सिंगल सिंगल कोट लगा दो। तो आ, तो ये देखो इसका टाइप ऑफ String है। अगर हम आ, केवल ये टाइप ऑफ हटा देते हैं और फिर अगर इसको एक बार मैं क्लियर कर देता हूँ, इस बटन पे क्लिक करूंगा पूरा क्लियर हो जाएगा, लेकिन जो मैंने टाइप किया था वो नहीं क्लियर होता है, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था। तो अगर हम यहाँ पर इंटर प्रेस करेंगे तो ये सीधा उतना ही ऐसे आ जाएगा। और ये थोड़ा सा इसका जो भी हाईलाइटिंग होता है अलग कलर में होता है, ग्रीन कलर में, ये ऐसे String बन के आ रहा है। तो हम एक String को दो तरह से क्रिएट कर सकते हैं। एक तो सिंगल कोट के अंदर लिख देंगे कुछ भी, तुम कुछ भी अगर नहीं लिखोगे, कुछ भी अगर कुछ भी नहीं लिखते हो, केवल केवल डबल कोट या सिंगल कोट ही लगा देते हो। मैं यहाँ पे सिंगल कोट ही लगाता हूँ, सिंगल कोट अगर इतना ही लगा देते हैं। और इसका अगर टाइप ऑफ देखेंगे तो इसका भी टाइप String है, बस इसको बोलते हैं एम्प्टी String। ये खाली String है, ये एम्प्टी String है, ये इसके अंदर कुछ भी नहीं है। अगर ऐसे ही डबल कोट कर दोगे तो भी वो एम्प्टी String रहेगा। अब वो टाइप उसका String ही है, टाइप ऑफ वो एम्प्टी String नहीं बताएगा, टाइप उसका String ही है, लेकिन हम लोग उसको बोलते हैं एम्प्टी String, मतलब ये खाली String है। तो आ, केवल यही दो तरह से नहीं क्रिएट कर सकते हैं। एक और तरीका होता है, ये जो वन के आगे जो बटन होती है इसको बोलते हैं टिल्डे। अगर तुम इस बटन को दबाओगे एक बार तो ये ऐसा कुछ आ, ऐसे तिरछा सा ये कॉमा टाइप में ही आएगा, तो इसको टिल्डे बोलते हैं। हाय ऑल, मैं इस वीडियो के बीच में इसलिए आ गया हूँ क्योंकि जब मैं ये वीडियो को एडिट कर रहा था उस टाइम पर मैंने देखा कि मैंने इस ये जो कैरेक्टर है इसको मैंने बोल दिया है टिल्डे, बार बार मैंने इसको बोला है टिल्डे, तो ये टिल्डे नहीं है, इसको बोलते हैं बैक टिक। टिल्डे ये होता है, ये दोनों एक ही कीबोर्ड के ऊपर होता है, इसीलिए मैं कंफ्यूज होकर बोल दिया था इसको टिल्डे, लेकिन टिल्डे ये होता है जो ऐसा एस के शेप में होता है, और इसको बोलते हैं बैक टिक्स, ये वाला ये वाला जो होता है इसको बैक टिक्स बोलते हैं। तो मैं जब भी टिल्डे बोलूंगा इस वीडियो में आगे तो आप समझ जाना कि ये मैं इसको बैक टिक को मैं टिल्डे बोल रहा हूँ गलती से, ठीक। तो चलो आगे वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो अगर इसको दो बार दबा दोगे तो तुम्हारी एक String क्रिएट हो जाएगी। अब ये भी एक एम्प्टी String ही है और इसके अंदर भी हेलो लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो जैसे हम उसके अंदर लिखते थे। लेकिन यहाँ पर एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पर मैं अगर शिफ्ट करके एंटर प्रेस करता हूं तो मैं न्यू लाइन में आ जाऊंगा और फिर यहाँ पर यहाँ पर भी कुछ लिख सकता हूं, हाय, ये कैप्स लॉक ऑन है क्या? हाँ, hi my name is Anurag. तो आ, तो देखो मैंने ये इतना लिखा और इसने कुछ एरर नहीं दिया, ये एकदम सही से काम कर गया। मैं मैंने दो लाइन में इसको लिखा है और मैं इसको अगर हटा देता हूं तो यहाँ पर अगर मैं आ, अगर मैं यहाँ पर ऐसे एंटर करूंगा तो ये देखो ये बैक स्लैश एन करके आ रहा है यहाँ पर। तो ये बैक स्लैश एन का मतलब होता है न्यू लाइन, न्यू लाइन मतलब यहाँ पर हमने न्यू लाइन एक दी है, वही ये दिखा रहा है यहाँ पर। तो आ, लेकिन अगर ये सेम चीज तुम सिंगल कोट के साथ करना चाहोगे तो वो एरर दे देगी, वो न्यू लाइन नहीं सपोर्ट करता है।
देखो मैंने सेम चीज किया, बस इसमें ये हटा के ऐसा कर दिया। तो अगर इसको एंटर करेंगे तो ये सिंटैक्स एरर देखो आ रहा है। तो डबल कोट या सिंगल कोट कुछ भी दोगे तो दोगे तो ये न्यू लाइन नहीं सपोर्ट करते हैं। तो जैसे ही न्यू लाइन में डालोगे वो एरर देने लगेंगे। वो सिंगल कोट मैंने डाला तभी ये एरर आ रहा है। अगर मैं इसको पूरे को क्लियर कर देता हूं और इसको अगर मैं सिंगल लाइन में लेके आ जाता हूं तब देखो ये काम कर रहा है। अब कोई भी एरर नहीं है। तुम केवल सिंगल कोट को तुम न्यू लाइन में भेज सकते हो, लेकिन उसके अंदर के टेक्स्ट को नहीं भेज सकते हो। तो शिफ्ट के साथ जब इंटर करोगे तभी ये न्यू लाइन में आएगी हमारा हमारा कर्सर जो भी है। यहाँ पर जैसे ही कुछ लिखोगे ये एरर आने लगेगी। अब यहाँ पर एरर हम लोग कैसे समझ सकते हैं, ये देखो पूरा ये ऑरेंज कलर का है, लेकिन ये जो जे है ये इसका कलर चेंज हो गया, इसका कलर चेंज होके ये व्हाइट हो गया है। अब अगर यहाँ पे एंटर प्रेस करोगे तो ये बोल रहा है अनएक्सपेक्टेड टोकन और मतलब अनकॉट सिंटैक्स एरर, इनवैलिड और अनएक्सपेक्टेड टोकन, ऐसा एरर दे रहा है, मतलब तुमने कुछ गलत लिखा है, इसका मतलब ये है। तो इसको हम लोग एक बार फिर से एक सिंगल लाइन में लेके जाते हैं और इसको हम सिंगल लाइन में नहीं ले जाते हैं, न्यू लाइन में ही रहने दो। इसको बस तुम ये ये कर दो, टिल्डे कर दोगे अगर तो क्या होगा, तो यहाँ पर जहां भी हम लोग एंटर दबाए होंगे वहां पर बैक स्लैश एन हो जाएगा। तो ये बैक स्लैश एन को, तो जो बैक स्लैश एन है ये न्यू लाइन को रिप्रेजेंट करता है। बेसिकली ये बोलता है कि यहाँ पर एक न्यू लाइन या एंटर एंटर प्रेस किया गया है, तो हम लोग न्यू लाइन पे चले गए हैं। बस बस इतना समझो ये बैक स्लैश एन को। और फिर उसके बाद हम लोग इतना स्पेस दिए हैं, फिर ये जे है तो इसीलिए इतना स्पेस होके जे आ रहा है। तो ये देखो अगर स्पेस हटा दिया तो बिना स्पेस के यहाँ पे जे आ रहा है। अब यहाँ पर अगर हम लोग एंटर प्रेस करते हैं तो कोई भी एरर नहीं आएगा। और यहाँ पर भी देखो सारे का कलर ऑरेंज है, जे का कलर चेंज नहीं हुआ जैसे यहाँ पे चेंज हो गया था। यहाँ पर अगर स्पेस दे देंगे तब भी ये चेंज नहीं होगा। तो ये होता है फायदा हमारा इसका, जो हम लोग टिल्डे यूज करते हैं, इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं टेम्पलेट लिटरल। तो ये केवल इसका इतना ही फीचर नहीं कि एक न्यू लाइन में इसको अलाउ करता है, इसका और भी ज्यादा फीचर है। इसका जो भी फीचर है ये हम लोग आ, कुछ एक दो वीडियोस के बाद देखेंगे, तब हमें इसका जो एक्चुअल फीचर है वो अच्छे से समझ आएगा। इसके अंदर काफी फीचर हैं। तो तुम क्या कर सकते हो, तुम केवल String क्रिएट करने के लिए केवल यही String टेम्पलेट लिटरल यूज करो। इसके अंदर बहुत ही ज्यादा फीचर हैं और सबसे ज्यादा मतलब इसको अगर तुम यहाँ पर कहीं भी सिंगल कोट दे दो या डबल कोट दे दो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ये एकदम डिफरेंट है इन दोनों से। ये हल्का सा तिरछा होता है, देखो सिंगल कोट और इसके अंदर डिफरेंस आएगा। अगर मैं कंट्रोल प्लस करता हूँ, इसको थोड़ा सा और जूम इन कर देता हूँ, तो ये देखो ये इस तरह से है, ऐसे थोड़ा सा स्लैश की टाइप में हल्का तिरछा, और ये सिंगल कोट यहाँ पे जो आउटपुट होके आ रहा है ये सिंगल कोट में दे रहा है, तो ये सीधा होता है। तो सीधा यही यूज कर सकते हो, लेकिन मैं प्रेफर करता हूँ ऐसा जब मुझे ज़रूरत होती है, जब मुझे ज़रूरत होती है, मान लो मुझे सिंगल कोट या डबल कोट दोनों यूज़ करना है अगर अपने कोड के अंदर, तो उस केस में हमें इसका यूज़ करना ही पड़ेगा, तब उस केस में यूज़ करते हैं। नहीं तो इसका जो और दूसरा फीचर है उसको यूज़ करने की ज़रूरत होती है, तब उस केस में मैं यूज़ करता हूँ। अगर छोटा सा कोई String स्टोर करना है तो मैं ऐसा ही करता हूँ, तुम चाहो तो दोनों मतलब कोई भी यूज़ कर सकते हो, जो भी तुम्हारा यूज़ केस हो उस केस में कोई भी यूज़ कर सकते हो। तो ये तो हो गया String, ये String डेटा टाइप हो गया। String बेसिकली तुम एक सिंगल कोट या डबल कोट के अंदर जो भी चीज़ लिखोगे वो पूरा एक String हो जाएगा। और उसके अलावा हम लोग टिल्डे का यूज करके भी लिख सकते हैं, हम पूरा एक String क्रिएट कर सकते हैं। तो ये जो हमारा जो JavaScript का इंजन है, जो JavaScript का मतलब पूरा मेमोरी मैनेज करता है सब कुछ, वो नंबर्स को अलग तरह से स्टोर करता है, क्योंकि नंबर्स को स्टोर करने के लिए उतनी लंबी उतनी ज़्यादा मेमोरी की ज़रूरत नहीं होती है। नंबर्स ज़्यादा से ज़्यादा कौन कितना बड़ा ही कर देगा नंबर, लेकिन जो एक एक वो String होता है वो String कितनी भी बड़ी हो सकती है, तो उसको स्टोर करने के लिए अलग तरह से उसको स्टोर किया जाता है, अलग तरह से मेमोरी मैनेज करते हैं उसको। तो इसीलिए इन दोनों का जो डेटा टाइप है वो अलग अलग है। लेकिन अगर तुम चाहो तो एक String को Number में कन्वर्ट कर सकते हो और Number को String में। तो आ, मैं पहले एक आ, अगर हम यहाँ पर अगर String के अंदर केवल सिंगल कोट या डबल कोट अगर हम लोग लिख के इसके अंदर हंड्रेड लिख देते हैं, तो इसका अगर तुम बताओ टाइप क्या होगा, डेटा टाइप क्या होगा, बिना चेक किए बताओ गेस करके। तो आ, मैं उम्मीद करता हूं आपने सही गेस किया होगा। यहाँ पर आ, अगर टाइप ऑफ लिखोगे तो आएगा String. इसका टाइप ऑफ क्या आ रहा है, String, क्योंकि हमने इसको सिंगल कोट में लिखा है। अगर इसको डबल कोट में कर देंगे तब भी String आएगा, अगर टिल्डे के अंदर कर देंगे तब भी String आएगा, तब भी String आ रहा है। लेकिन अगर सब कुछ हटा देंगे तब इसका जो भी टाइप है वो Number आएगा, क्योंकि Number के लिए हमें किसी भी String String के अंदर नहीं लिखना होता है। तो अगर हम इसको फिर से वैसा कर दें जैसा था यहाँ पर, एक String के अंदर था, मैं आगे से इसको String ही बोलूंगा। अब मैंने आपको String एक्सप्लेन कर दिया है तो सिंगल कोट या डबल कोट नहीं बोलूंगा, नहीं तो वो अलग अलग तरह से single quote double quote tilde सब अलग अलग बोलना पड़ेगा। मैं सीधा बोलूंगा एक String के अंदर कोई वैल्यू लिखो या कुछ भी String के अंदर लिखो, तो तुम्हें समझ आना है कि तुम्हें सिंगल कोट डबल कोट या टिल्डे किसी का भी यूज करके तुम्हें एक String क्रिएट क्रिएट कर देनी है। तो हमने यहाँ पे एक String क्रिएट करी है। अब इसको हम चाहें तो इसको Number में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो Number में कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसके आगे बस प्लस लगा दो, तो ये क्या हो जाएगा, अगर मैं यहाँ पे यहाँ से टाइप ऑफ हटा देता हूं अगर सीधा ये प्लस भी हटा देता हूँ, सीधा केवल यही एंटर करता हूँ, तो देखो हमारा ये सिंगल कोट के अंदर आउटपुट आ रहा है। ये बता रहा है कि तुमने ये हंड्रेड टाइप किया जो कि एक String है। जो जब भी कोट्स आए तो समझ जाओ कि एक String है। और आ, मैं इसको फिर से कंट्रोल एल करके क्लियर कर देता हूँ। तो यहाँ पर अगर अप अप एरो अगर दबाएंगे तो फिर से वही हमारा पुराना कमांड आ जाएगा। तो अभी देखना, अगर मैं इसके आगे प्लस लगा देता हूँ तो अब ये देखो सिंगल कोट के अंदर नहीं आ रहा है। अगर मैं प्लस नहीं लगाता हूँ तो ये सिंगल कोट के अंदर आ रहा है। तो यानी कि ये प्लस लगाने से Number में कन्वर्ट कर, कर रहा है उसको। तो ये क्या करता है, जब हम लोग प्लस लगा देते हैं तो ये इस पूरे String को लगता है कि अब इसको किसी भी Number में ऐड करने जा रहे हैं तो मैं इसको अपने मन से Number में कन्वर्ट कर देता हूँ। तो JavaScript जो है अपने मन से ही, खुद से ही उसको Number में कन्वर्ट कर लेता है। तो केवल प्लस ही नहीं, इसके अगर आगे माइनस भी लगा देते हो तो उसको माइनस में कन्वर्ट कर देगा और वो Number Number में कर देगा, मतलब माइनस हो जाएगा लेकिन Number Number में हो जाएगा। तो उसने क्या किया, इसको Number में कर दिया है लेकिन उसको नेगेटिव Number कर दिया, सीधा माइनस हंड्रेड कर दिया। अगर यहाँ पर मैं मल्टीप्लाई लगा के देखूं देखूं तो देखो क्या होता है, तो एरर आ गई। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई के साथ नहीं काम करेगा, केवल प्लस और माइनस के साथ काम करता है। मैंने ये पहले नहीं देखा था, मैंने पहले माइनस और प्लस करके ही देखा था। तो ऐसे तुम्हें भी एक्सप्लोर करना है चीजें, ठीक। यहाँ पर अगर डिवाइड लगा दोगे तो भी नहीं काम करेगा। अब ये ये तो एकदम अभी भी ये एरर आ गई है, ठीक। तो यहाँ पर तुम्हें अगर किसी भी String को Number में कन्वर्ट करना हो, तो अगर किसी भी String को Number में कन्वर्ट करना है तो सीधा उसके आगे प्लस लगा दो, एकदम सही से कन्वर्ट होगा। अगर उसके आगे String के अंदर अगर माइनस है तो वो एकदम एक्चुअल उसकी सही वैल्यू कैलकुलेट होके आएगी और सही से String में कन्वर्ट होगा। अब यहाँ पर अगर तो String से Number में कन्वर्ट करने के लिए और भी तरीके होते हैं, केवल यही तरीका नहीं होता, और भी तरीके होते हैं। आगे चल के हम लोग उन सभी तरीकों को देखेंगे, लेकिन ये होता है सबसे सिंपल और सबसे इजी तरीका और सबसे ज्यादा इंटुइटिव, मतलब सीख मतलब आप स्टार्टिंग में बहुत ही आसान तरीका है, बहुत सही तरीका है, इसको यूज कर, कर सकते हैं कभी भी, मतलब कोई दिक्कत नॉर्मली आएगी नहीं। लेकिन इसकी कुछ लिमिटेशंस होती हैं जो कि दूसरे तरीकों में नहीं होती हैं, वो थोड़ा सा अच्छे तरह से दूसरे तरीके काम करते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं हाँ अगर मैं कन्वर्ट करता हूँ String को तो ये Number में कन्वर्ट हो गया, लेकिन अगर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अपना नाम तो देखो ये क्या कन्वर्ट हुआ, ये कन्वर्ट हो गया Number में, लेकिन ये बोल रहा है एन ए एन। तो अब ये कोई वैलिड Number तो है नहीं String के अंदर, तो अब JavaScript को पता नहीं इसको कौन सा Number दें, इसको अनुराग एक हजार है, दस हजार है, सौ है कि बीस है, ये कोई Number थोड़ी है, मतलब ये ये एकदम सही लॉजिकल है, इसको Number में कैसे कन्वर्ट कर देगा। तो वो जब उसको लगता है कि इसको एक वैलिड Number में नहीं कन्वर्ट कर सकता है तो उसको चेंज करके एन ए एन कर देता है। तो इसका फुल फॉर्म होता है not a number.
इसका फुल फॉर्म होता है नॉट अ Number. लेकिन तुम देखोगे जो Number आया था उसका भी कलर ब्लू था और इसका भी कलर ब्लू है, लेकिन तो इसका मतलब ये जो है, जो हमारा कन्वर्ट हुआ है ये Number ही है, ये Number ही है, लेकिन एक वैलिड Number नहीं है, बस इसका मतलब यही है, एक वैलिड Number नहीं है। तो अगर जो भी कन्वर्ट होके आया है उसका अगर टाइप ऑफ देखोगे तो ये Number ही आएगा। तुम सीधा ये नॉट अ Number एक कीवर्ड भी होता है, इसको तुम टाइप कर सकते हो, एन ए एन अगर कर दोगे तो ये जो भी टाइप ऑफ एन ए एन है इस ये है Number. तो ये एन ए एन क्या बताता है, तुमने किसी वैल्यू को कन्वर्ट करने की कोशिश करी थी लेकिन तुम नाकामयाब रहे क्योंकि वो एक इनवैलिड Number था। तो ये जो एन ए एन है वो इनवैलिड Number बताता है, Number ही बताता है लेकिन इनवैलिड Number बताता है। बोलता है तुमने किसी String को कन्वर्ट किया था Number में जो कि एक वैलिड Number नहीं था उस String के अंदर, तो मैंने उसको चेंज करके एन ए एन कर दिया है, ये Number में तुमने किया था लेकिन अब वो इनवैलिड Number है। तो तो ऐसा कुछ हो गया एन ए एन। लेकिन अगर हम इसके अंदर जैसे मैं यहाँ पर हंड्रेड देखो, तो अगर हम इसके अंदर अगर हम ऐसे हंड्रेड ए हम ए बी सी डी कुछ भी लिख दिए तो भी ये अब ये वैलिड Number नहीं है, तो इसको सही से कन्वर्ट नहीं कर पा रहा है। तो मैं यही लिमिटेशन बोल रहा था इसकी, जो प्लस कर, करके चेंज करने की जो आ, मतलब जो भी टेक्निक है आ, उससे थोड़ी सी लिमिटेशन होती है। लेकिन जो दूसरा तरीका होता है वो एक होता है, तुम ऐसे अभी तुम ज्यादा टेंशन मत लेना, मैं लिखने जा रहा हूं पार्स इंट। पार्स इंट अगर करेंगे और यहाँ पर ये डाल देंगे पूरी String इसके अंदर एक ब्रैकेट के अंदर, मैं जैसे लिख रहा हूं तो सीधा लिख दो ये पार्स इंट क्या होता है, कैसे हम क्यों ब्रैकेट लगाए हैं, क्या लगाए हैं, ये इस, इसका कोई मतलब अभी तुम ज्यादा ध्यान ना दो। तो बेसिकली ये क्या करता है, एक String को एक Number में कन्वर्ट कर देता है। तो ये थोड़ा सा ज्यादा इंटेलिजेंट होता है, इसके कंपैरिजन में थोड़ा सा ज्यादा इंटेलिजेंट होता है, और अगर पीछे कोई फालतू चीजें हैं तो उसको हटा देता है और एक वैलिड Number मुझे देता है यहाँ पर। लेकिन अगर तुम एकदम से अजीब सा दे दोगे तो ये भी नहीं कर पाएगा। जैसे कि यहाँ पे मैंने बीच में लगा दिया तो इसने आगे का हटा दिया, मतलब उसके पीछे का हटा दिया जहां से उसको इनवैलिड Number मिलने लगा। लेकिन अगर तुम एकदम आगे से भी कुछ भी उल्टा सीधा लिख दोगे तो ये भी फिर हार मान लेगा, कहेगा नहीं अब मैं तुमने जो Number दिया इतना सुंदर सा, अब मैं इसको नहीं कन्वर्ट कर सकता हूँ, मैंने जितना अपना दिमाग लगाना था लगा लिया है, अब इसमें बीच से मैं नहीं निकालूंगा, अब बीच में से इस Number को निकालूं कि इस Number से को निकालूं और कहाँ से निकालूं उसको पता भी नहीं है। तो तो ये आ, ये थोड़ा पार्स इंट करके हम लोग थोड़ा सा एडवांस लेवल पर Number को String में, String को Number में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये तो ज़्यादातर जब हम लोग coding करेंगे तो उसमें जब कभी भी चांस होगा कि ऐसा कुछ Number, ऐसा कुछ String आ सकता है जिसको Number में कन्वर्ट करना है, तो हम लोग पार्स इंट यूज करेंगे, नहीं तो नॉर्मली हम लोग सीधा प्लस लगा के भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमने देख लिया Number और String, दो तरह के हमने data types देखे, Number और String, और हमने देखा String को Number में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो अब देख लेते हैं एक Number को String में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो हमने देखा कि अगर कोई String था उसके आगे प्लस लगा दो तो वो Number में कन्वर्ट हो जाता है, अगर कन्वर्टेबल है तो, उसके अंदर वैलिड Number लिखा है तो। लेकिन अगर वैलिड Number नहीं है तब तो वो बता देगा इनवैलिड Number. इनवैलिड Number कैसे बताएगा? वो इनवैलिड Number लिख के नहीं बताता, वो होता है एन एन ए एन लिख के आ जाता है। तो एन ए एन का मतलब यही होता है not a valid number, not a number, ऐसे बताता है। तो तुम समझ लो वही not a valid number वो बता रहा है। तो यहाँ पर अगर मैं ये सीधा Number है, अब इसको String में कैसे कन्वर्ट करेंगे? तो इसके आगे अगर प्लस लगाओगे तो कोई चेंज ही नहीं है, Number है और Number में ही कन्वर्ट कर देगा इसको, तो कोई कन्वर्जन ही नहीं हुई, जो पहले था वही बाद में हो गया। तो इसको अगर तुम्हें String के अंदर कन्वर्ट करना है तो इसमें तुम्हें प्लस करना होगा। जैसे हमने अभी तक hundred plus hundred plus one किया था ना, तो ये दोनों को ऐड कर देता है। तुम्हें इसके अंदर एम्प्टी String ऐड करना है, एम्प्टी String सीधा ऐड कर दोगे तो ये String हो जाएगा, सीधा चेंज होके एक String में कन्वर्ट हो जाएगा। और अगर इस String के अंदर कुछ और भी लिख दोगे तो, तो, दो, तो दोनों आपस में ऐसे जुड़ जाएंगे और एक लंबी String बन जाएगी। तो इसको यहां से भी ऐड कर सकते हो और चाहो तो इसके पहले लिख के यहाँ पे यहाँ से भी ऐड कर सकते हो। कोई भी रिजल्ट में डिफरेंस नहीं आएगा क्योंकि हम लोग एम्प्टी String ऐड कर रहे हैं। तो ये JavaScript क्या कर रहा है, ये सोच रहा है ये String के अंदर हम लोग Number ऐड करने जा रहे हैं, तो इसको String में ही, दोनों को String में कन्वर्ट कर देते हैं और दोनों को सीधा आगे आगे, आगे और पीछे से लिख देंगे अगर कुछ भी अगर यूजर लिख रहा है तो। तो आगे यहाँ पे String आ गई और उसके बाद हमारा जो Number था वो आ गया और दोनों मिलके एक बड़ी String बन गई है। तो ऐसे हम लोग String को एक Number में कन्वर्ट कर सकते हैं और Number को String में कन्वर्ट कर सकते हैं। हमने देखा दोनों तरीका। अब उसके आगे हम लोग एक नेक्स्ट डेटा टाइप में जाते हैं जिसको बोलते हैं Boolean. Boolean से पहले एक बार तुम सोचो जो एक Number होता है उसकी कितनी वैल्यूज हो सकती हैं। इनफाइनाइट वैल्यूज हो सकती हैं, कुछ भी दे सकते हो, पॉइंट में दे सकते हो, सीधा एक लाख करोड़, दस करोड़, कुछ भी दे सकते हो, और मतलब कितना भी पॉइंट में कितना भी आगे जा सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं है कि बहुत ही आगे जा सकते हो। अगर तुम 1.9999 इतना करोगे तब तो सही आएगा, ठीक, लेकिन इसको 99999 जीरो मैंने लगा दिया, इस जीरो को हटाते हैं। बहुत ही ज्यादा अगर चले जाओगे ना तो इसको राउंड ऑफ करके टू कर देगा। अभी भी ये चल रहा है, लेकिन एक लिमिट के बाद ये देखो टू कर दिया इसने, ये एक लिमिट के बाद इसने उसको डेसिमल में स्टोर करना बंद कर दिया, उसको उसने टू कर दिया। तो लेकिन ये पॉसिबिलिटीज कितनी है, एक Number टाइप की कितनी वैल्यूज हो सकती हैं, बहुत ही इनफाइनाइट ही हो सकती हैं। और डेसिमल के अंदर भी इनफाइनाइट तरह से हम लोग Number क्रिएट कर सकते हैं। सेम चीज String के अंदर है, कुछ भी कितने भी वर्ड्स तुम क्रिएट कर सकते हो, उसकी पॉसिबिलिटी इनफाइनाइट है। तो बहुत ही ज़्यादा तुम वर्ड्स क्रिएट कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा मतलब String और Number की बहुत ही ज़्यादा वैल्यूज हो सकती हैं। लेकिन जो Boolean होता है उसकी केवल दो वैल्यू होती है बस, एक होता है ट्रू और दूसरा होता है फॉल्स। अगर यहाँ पर तुम टाइप करोगे ट्रू और एंटर दबाओगे तो ये देखो ये ट्रू आ रहा है और ये भी ब्लू कलर में ही आ रहा है। तो ये Number और Number और Boolean में कोई ऐसा डिफरेंस करके नहीं आ रहा है कि मतलब इसका दूसरा कलर होगा, तो सेम ही आ रहा है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे अगर ट्रू आ रहा है तो ये अगर इसका तुम टाइप ऑफ देखोगे, तुम अगर देखो तो ट्रू मैंने लिखा तो इसने एरर नहीं दिया। मैंने जब हेलो लिखा था मैंने जब हेलो लिखा था तब एरर दे रहा था, क्योंकि JavaScript को नहीं पता ये कौन सा वर्ड है। अरे यार मैं हेलो लिखता हूं तो एरर दे रहा है। और ट्रू के अलावा अगर तुम आ, कुछ और लिखते हो, जैसे ट्रू के यहाँ पर टुर लिख देते हो <laughs> टुरे, अगर ये लिख देते हो तो भी ये एरर देगा, क्योंकि ये वर्ड JavaScript को नहीं पता है, ठीक है, ये टुरे। तो यहाँ पर ट्रू अगर, तो मैंने वो क्यों लिखा है क्योंकि कई बार टाइप करते करते कई बार वो आगे का पीछे हो जाता है, यू पहले आता है आर बाद में आ जाता है, तो तो वो हो जाएगा तो गलत हो जाएगा और उस वो JavaScript को नहीं पता है। तो ट्रू कीवर्ड JavaScript को पता है और इसका मतलब JavaScript के लिए होता है ट्रू। वाह, बहुत अच्छी बात है। तो अगर इसका टाइप ऑफ चेक करोगे, टाइप ऑफ, तो देखो ये ना तो Number है ना तो String है, इसका टाइप ऑफ है Boolean, इसका टाइप ऑफ है Boolean. तो ये Boolean क्या होता है, Boolean का मतलब बस यही होता है ट्रू या फॉल्स। Boolean का मतलब ट्रू या फॉल्स, बस इतना ही होता है। Boolean की जो वैल्यू है वो दो ही हो सकती है, या तो ट्रू होगी या तो फॉल्स होगी। अगर यहाँ पर फॉल्स भी लिखते हो FALSE, तो इसकी भी जो टाइप है वो Boolean ही रहेगी। अगर यहाँ पे मैं टाइप ऑफ हटा देता हूँ तो ये फॉल्स हो जाएगा, मतलब फॉल्स का फॉल्स ही वैल्यू आएगी। तो इसको अगर तुम Number में कन्वर्ट करना चाहो तो कर सकते हो। यहाँ पर अगर प्लस लगाओगे तो देखो ये जीरो होके आ रहा है, ठीक। तो coding मतलब प्रोग्रामिंग में जो फॉल्स होता है उसका मतलब होता है जीरो और ट्रू का मतलब होता है वन। अगर यहाँ पर अगर हम ट्रू लिखेंगे तो देखो वन आ रहा है, तो जीरो वन जीरो वन ऐसा ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स। तो जो कंप्यूटर्स होते हैं उनको यही लैंग्वेज समझ में आती है, जीरो वन जीरो वन। तो इसीलिए ये हम आ, इसको Number में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो ये कन्वर्ट हो जा रहा है प्रॉपरली जीरो वन जीरो वन। और फिर आगे हम चल के देखेंगे तो ये ट्रू और फॉल्स के अलावा ट्रुथी और फॉल्सी होती है कुछ चीजें, ठीक। तो आगे जब चलेंगे तो वो भी देखेंगे ट्रुथी और फॉल्सी क्या चीजें होती हैं। ये ट्रू और फॉल्स तो Boolean होता है। तो तो ये हो गया हमारा आ, एक Boolean. Boolean क्या होता है, इसका यूज क्यों करते हैं ट्रू और फॉल्स का, ये हम आगे हमें धीरे धीरे समझ आ जाएगा जब हम लोग आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा और एडवांस चीजें पढ़ेंगे। एडवांस क्या बेसिक ही पढ़ते पढ़ते हमें तुरंत ही समझ आ जाएगा ये इसका यूज क्यों करते हैं। मतलब हम कभी कभी हमें कोई कंडीशन चेक करने की जरूरत होती है कि अगर ये कंडीशन ट्रू है तब ये कोड चलाओ, अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो दूसरा कोड चलाओ। ऐसा अगर हमें कभी चेक करना है तो ये Boolean का यूज करेंगे हम। तो तो इसको मैं क्लियर कर देता हूं। तो हमारा Boolean टाइप भी हो गया। अब अगला टाइप होता है अनडिफाइंड। तो ये अनडिफाइंड क्या होता है? अनडिफाइंड JavaScript के अंदर एक कीवर्ड होता है जो कि एक वेरिएबल को मिलता है। मैंने वेरिएबल अभी नहीं पढ़ा है, वेरिएबल हम लोग आने वाली वीडियोस में देखेंगे, लेकिन तुम बस ऐसा समझ लो अगर कोई भी चीज़ हमारे प्रोग्राम के अंदर डिफाइन नहीं है, हम चीज़ों को डिफाइन करते हैं, ऐसे एक एक करके डिफाइन करते हैं, तो जब हम उस जब हम कभी भी डिफाइन नहीं करते हैं किसी चीज़ को, या कोई चीज़ अवेलेबल नहीं होती है उसको, मतलब उपलब्ध नहीं होती है, तो उसको आ, उसका जो टाइप होता है वो होता है अनडिफाइंड। तो अभी तो आ, अभी तो वेरिएबल मैं करके दिखाऊंगा नहीं, हम लोग वेरिएबल पढ़ लेंगे, जब वेरिएबल पढ़ेंगे उस टाइम पर हम लोग ये अनडिफाइंड बहुत देखेंगे। मतलब आ, केवल तुम डिफाइन कर दोगे, उसमें कोई वैल्यू नहीं डालोगे तो अपने आप उसमें वैल्यू अनडिफाइंड चली जाएगी। तो तो ये होता है अनडिफाइंड। अनडिफाइंड की एक ही वैल्यू हो सकती है, मतलब अनडिफाइंड जो भी टाइप, अगर इसका टाइप ऑफ देखोगे अनडिफाइंड टाइप ऑफ, तो इसका टाइप है अनडिफाइंड। तो ये <laughs> अनडिफाइंड एक कीवर्ड है और उसका टाइप है अनडिफाइंड, और ये एक ही हो सकता है। जो टाइप, जो भी अनडिफाइंड टाइप है इसकी वैल्यू बस एक ही हो सकती है, वो होती है अनडिफाइंड। तो यहाँ पर मैं अनडिफाइंड अगर लिखता हूँ अपनी कंसोल के अंदर और एंटर दबाता हूँ तो तो ये आ, मतलब मुझे एरर नहीं दे रहा है। अगर तुम अनडिफाइंड लिख दोगे, अगर डी हटा दो, अगर डी हटा देते हो, अनडिफाइंड लिख देते हो तो एरर देगा, क्योंकि अनडिफाइंड वर्ड JavaScript को नहीं पता है, अनडिफाइंड ही पता है एग्जैक्टली, बस अनडिफाइंड। तो अनडिफाइंड जो वर्ड है JavaScript को पता है, उसका मतलब है कि कुछ कुछ उपलब्ध नहीं है, कुछ डिफाइन नहीं है, कुछ उस मतलब कोई हमारा खाली चीज है, ठीक। तो अब जो खाली है वही से जो अनडिफाइंड है कुछ सिमिलर है ये नल के। नल भी अगर टाइप ऑफ, लेकिन अब यहाँ पर नल जो है थोड़ा सा ट्रिकी और थोड़ा सा अजीब है, ठीक। तो अगर हम यहाँ पर नल को देखते हैं, टाइप ऑफ नल, पहले यहाँ पर नल लिख के देखते हैं क्या आता है। तो अगर नल लिखते हो तो यहाँ पर इसका रिजल्ट आ रहा है नल, यानी कि यानी कि जो JavaScript है इसको ये वर्ड पता है। अगर तुम ऐसा नल लिख दोगे, नल या नल नेमल, ठीक, तो ये नल लिख दोगे तो ऐसा ये गलत हो जाएगा। अगर सिंगल एल लिख दोगे नल में तो भी गलत हो जाएगा। JavaScript को नहीं पता ये दोनों चीजें, JavaScript को बस यही एन यू डबल एल ही पता है। तो ये ये भी अनडिफाइंड की तरह ही होता है, अनडिफाइंड की तरह ही होता है, लेकिन ये JavaScript ऑटोमेटिकली किसी के अंदर नहीं डालता है। ये ऑटोमेटिक किसी भी वेरिएबल के अंदर, हम जब वेरिएबल पढ़ेंगे तो देखेंगे ये अपने मन से नहीं डालता, इस ये हम यूज करते हैं, खुद से हम लोग लिख सकते हैं। तो हम आ, हम अनडिफाइंड भी लिख सकते हैं किसी भी वैल्यू के अंदर, किसी भी वेरिएबल के अंदर अनडिफाइंड भी डाल सकते हैं। अगर हम चाहें उसको बताना कि ये हमारा अनडिफाइंड है या इसके अंदर कोई भी चीज नहीं है, और अगर हम चाहें तो नल भी डाल सकते हैं उसके अंदर। तो JavaScript अपने मन से अनडिफाइंड डालता है सब सब चीजों के अंदर, जो भी उसको नहीं मिलेगा वो अनडिफाइंड डाल देगा, लेकिन नल हम खुद से डाल सकते हैं। तो ये एक डिफरेंशिएट हो जाता है कि अच्छा ये हो सकता है अपने मन से अनडिफाइंड डाला हो, जो हमने डाला है वो नल होगा। ये ये बात समझ आ रही है ना। तो अभी कैसे किसी वैल्यू के अंदर नल डालते हैं, अनडिफाइंड डालते हैं, और क्या नॉर्मल वैल्यूज कैसे डाल सकते हैं ताकि नल और अनडिफाइंड ना रहे, तो वो सब हम लोग आने वाली वीडियोस में देखेंगे जब हम लोग वेरिएबल्स देखेंगे तब। तो ये हो गया हमारा, ये हमारे पांच data types हो गए। अब इसको तुम Number में कन्वर्ट करने की कोशिश करो, देखो होता है कि नहीं। मैंने कभी किया नहीं था लेकिन ये भी हो गया, क्योंकि नल जो होता है वो फॉल्स की तरह होता है। जो भी एम्प्टी वैल्यूज होती हैं, अनडिफाइंड को भी करके देख लेते हैं, अनडिफाइंड है इसको भी करके देख लेते हैं, प्लस, तो ये नॉट अ Number आ रहा है, ये नॉट अ Number आ रहा है, ये सही है ना अनडिफाइंड, ये सही है। तो अनडिफाइंड को नहीं कन्वर्ट कर सकते हैं और नल को कन्वर्ट कर सकते हैं। ये मैंने भी पहले नहीं किया था कन्वर्ट करके, अनडिफाइंड को ना तो किया था और ना तो इसको नल को किया था। तो नल को करने पे जीरो आ रहा है। तो ऐसे तुम्हें भी, तुम्हारे मन में कोई भी क्वेश्चन आए सीधा करके देख लो, तुम्हें नई नई चीजें सीखने को मिलेंगी, जैसे मुझे अभी मिल रही है कि नल को अगर कन्वर्ट करते हैं तो Number आएगा, अनडिफाइंड को अगर कन्वर्ट करते हैं तो नॉट अ Number आएगा। शायद पार्स इंट के थ्रू करें तो क्या होता है, चलो देखते हैं। पार्स पार्स इंट अनडिफाइंड, तभी ये नॉट अ Number ही आ रहा है। तो आ, तो ऐसे हम लोग आ, एक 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 टाइप को दूसरे टाइप में कन्वर्ट कर सकते हैं, आ, और इसको चाहो तो String में आराम से कन्वर्ट कर सकते हो। जो अनडिफाइंड है इसको मैंने String में तो कन्वर्ट किया है, बस String में कन्वर्ट करने पे बस केवल एक एम्प्टी String लगा दो, चाहे सिंगल कोट यूज करके चाहे डबल कोट यूज करके, वो चेंज हो जाएगा। तो ये हो गया, अब String में कन्वर्ट हो गया। तो अगर हम यहाँ पर इसको क्लियर करें और यहाँ पर हम लोग टाइप ऑफ नल अगर चेक करते हैं तो देखो क्या आता है। टाइप ऑफ नल आप लोग गेस करके बताओ क्या आएगा। ये अपने आप नीचे दिखने लगा है। ये टाइप ऑफ नल जो है ये ऑब्जेक्ट आ रहा है। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है? ये जो नल है ये खुद एक डेटा टाइप है और उसका टाइप कुछ दूसरा ही है, ये ऐसा क्यों है? तो ये एक्चुअल में एक बग है, एक इसको ऐसा होना नहीं चाहिए था, इसको यहाँ पर नल लिख के आना चाहिए था आइडियली।
अगर सही से काम करता तो JavaScript में ये बहुत ही स्टार्टिंग के डेज में एक बग आया आ गया था कि ये जो नल का टाइप है वो ऑब्जेक्ट हो गया था और फिर उसी पे बहुत सारी वेबसाइट्स बन गई। तो आ, तो फिर उसके बाद अगर फिक्स करते तो सारी जो वेबसाइट्स बन चुकी थी वो सारी ब्रेक हो जाती, तो इसीलिए इसको फिक्स नहीं किया गया। ये तब से लेके आज तक ऐसे ही चलता आ रहा है। अगर यहाँ पर सर्च करोगे type of null in JavaScript, तो ये देखो जो पहली लाइन आएगी वही देखो क्या है, in JavaScript null is nothing, ये सब इग्नोर कर दो। Unfortunately in JavaScript the data type of null is an object, you can consider it as a bug in JavaScript. तो यहाँ पर ये बग आ गया था बहुत ही पुराने टाइम पे, जब बहुत ही स्टार्टिंग में JavaScript आई थी तो उसी के साथ ये बग आ गया था और उस बग के साथ ही हमारी कई सारी वेबसाइट्स बन गई। और अगर इस बग को फिक्स किया जाता तो हमारी पूरी जो भी वेबसाइट बनी थी वो सारी ब्रेक हो जाती, तो इसीलिए इस बग को फिक्स नहीं किया गया। तो कई बार इसको पूछते हैं लोग टाइप ऑफ ये नल क्या होता है, ये नल अगर बताओगे ऑब्जेक्ट होता है तो पूछते हैं क्यों होता है। तो इसका बस यही रीज़न है कि क्योंकि ये एक बग है JavaScript के अंदर, ये है और हमेशा ही रहेगा। ये जो बग है इसको कोई फिक्स भी नहीं किया जाएगा, ये युगों युगों से था और आगे चलता ही जाएगा। तो हमने ये पांच data types देख लिए। अब ये जो बिग इंट और सिंबल है, ये इसमें से तुम बिग इंट पे खुद से रिसर्च करो और देखो ये क्या होता है और कैसे हम एक बिग इंट क्रिएट करते हैं। और तुम मुझे बताना कमेंट्स में अगर चाहो तो बता सकते हो कि बिग इंट कैसे क्रिएट करेंगे और इसका क्या यूज़ है, थोड़ा सा खुद से रिसर्च करो। इन दोनों का यूज़ उतना ज़्यादा नहीं करते इसीलिए मैं नहीं बता रहा हूँ, लेकिन आप खुद से रिसर्च करके आप पढ़ सकते हैं। सिंबल को अभी रहने देना, सिंबल का आगे चल के जब कभी हमें यूज़ पड़ेगा, काफ़ी एडवांस चीज़ है ये, तो तब उस केस में हम यूज़ करेंगे। लेकिन बिग इंट तुम कर सकते हो, काफ़ी ईजी है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ये नंबर की तरह ही है। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये Primitive Data Type समझ में आ गए होंगे। ये सात तरह के Primitive Data Type होते हैं और इसमें से हमने ये पांच data types देखा है। और ये आपका होमवर्क है कि आप बिग इंट पे रिसर्च करो, थोड़ा सा गूगल पे सर्च करो, एमडीएन के आर्टिकल्स पढ़ो और बताओ मुझे तुम कि ये बिग इंट क्या होता है, कब हम लोग बिग इंट का यूज करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।